सो हेलो गाइस दोस्तों, मैं हूं वारिस और स्वागत है आप सबको अपने चैनल Waris Free Classes पे। तो दोस्तों आज हम फिर से फिजिक्स का एक क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। ये क्वेश्चन है दोस्तों, ये चैप्टर थ्री का है, ठीक है। यानी कि अगर आप भौतिकी क्लास टेन का तैयारी करें भारती भवन का, तो उसमें एक थर्ड चैप्टर क्या है कि मानव नेत्र और वायुमंडलीय अपवर्तन और वन विक्षेपण, ठीक है। तो उसी का एक क्वेश्चन क्या है, तारे और ग्रह में अंतर, ठीक है। हम लोग तारे जानते हैं, तारे देखते भी और ग्रह भी जानते हैं क्या होता है, लेकिन ये अगर पूछ दिया जाए बोर्ड में तो अंतर लिखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो आइए तारे और ग्रह में हम अंतर बताते हैं आपको दोस्तों, ठीक है। और ऐसा ऐसा अंतर बताएंगे सीधा आपको याद हो जाएगा, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे हम आपको जेन्युइन कंटेंट अर्थात आपको यहाँ पे बोर्ड मॉडल क्वेश्चन भी, भी एक क्वेश्चन यहाँ पे मिलता रहता है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए तारे और ग्रह, तो तारे और ग्रह पहले आप देखिए अंतर लिखना है तो आप सब जानते हैं दोस्तों कि एक तरफ जिसका अंतर लिखा जाता है दोनों तरफ उन दोनों को लिख देते हैं और बीच में एक लाइन खींच देते हैं, ठीक है। और फिर ऊपर से, ठीक है, जैसे तारे और ग्रह तो यहाँ से क्या होगा, एक और लाइन हम यहाँ से खींच देंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए अगर फर्स्ट अंतर की बात करें तो तारे आकाश में बिंदु स्रोत जैसा दिखते हैं, ठीक है। क्या होता है, तारे आकाश में बिंदु स्रोत जैसे दिखते हैं, यह फर्स्ट अंतर, ठीक है। हम सब भी जानते हैं तारे जो होते हैं वो आकाश में एक बिंदु स्रोत यानी बिंदु के समान दिखते हैं, ठीक है। तो पहला आप अंतर लिखिएगा, तारे आकाश में बिंदु स्रोत जैसा दिखते हैं। दूसरा सॉरी, और ग्रह में क्या लिखिएगा, ग्रह ढेर सारे बिंदुओं के स्रोत है, ठीक है। ये बिंदु स्रोत जैसे दिखते हैं लेकिन ग्रह तो भाई साहब ढेर सारे बिंदुओं का स्रोत है, ठीक है। अब यहाँ पे लिखिएगा तारे आकाश में टिमटिमाते नजर आते हैं, ठीक है। तारे आकाश में टिमटिमाते नजर आते हैं लेकिन ग्रह नहीं, ठीक है। या फिर ये भी लिख सकते हैं कि ग्रह आकाश में टिमटिमाते हुए नजर नहीं आते, ठीक है। उसके बाद आइए, उसके बाद आप क्या लिखिएगा, तारे पृथ्वी के पृथ्वी से काफ़ी दूर है, ठीक है। तारे पृथ्वी से काफ़ी दूर है और ग्रह पृथ्वी के समीप है, ठीक है। समीप मतलब क्या, नज़दीक है, ठीक है। अब देखिए बात करें चौथा अंतर की, तो सूर्य एक तारा है, ठीक है। सूर्य एक तारा है और पृथ्वी एक ग्रह है, ये भी अंतर बहुत अच्छा है, ये भी लिख सकते हैं, ठीक है। और अंतर की बात करें तो तारे मुख्यतः हाइड्रोजन एवं हीलियम से बने होते हैं, ठीक है, क्योंकि सूर्य एक तारा है और सूर्य भी हाइड्रोजन एवं हीलियम से बना होता है, ठीक है। लेकिन ग्रह, पृथ्वी भी ग्रह है और सब ग्रह क्या मुख्यतः यानी अधिकतम चट्टान धूलकण से बना होता है, ठीक है। ग्रह मुख्यतः चट्टान धूलकण से बना होता है, ठीक है। बात करें यह ये जो तारा है यह आकाश गंगा की परिक्रमा करती है, ठीक है। ये जो तारे है यह आकाश गंगा की परिक्रमा करती है, ठीक है। यानी ये जो जो सन है, ठीक है, ये आकाश गंगा की परिक्रमा परिक्रमा करती है। ऐसा थोड़ी ना कि ये ग्रह का परिक्रमा करेगी, ठीक है। यह आकाश गंगा की परिक्रमा करती है लेकिन यह तारा की परिक्रमा करती कौन, ग्रह। ग्रह क्या करती है, तारा यानी सूर्य की परिक्रमा करती है। यह आकाश गंगा की परिक्रमा करती है और यह सूर्य की परिक्रमा करती है यानी तारा का परिक्रमा करती है। बात करें तो यहाँ यह स्वयं ऊष्मा उत्पन्न करता है, ठीक है। तारे के पास स्वयं ऊष्मा उत्पन्न करता है, हम सब भी जानते हैं सूर्य एक तारा है और सूर्य जो है स्वयं ऊष्मा उत्पन्न करता है और ये स्वयं ऊष्मा उत्पन्न नहीं करता, ठीक है।
बात करें एक और अंतर की, लास्ट अंतर, तो इस पर जीवन संभव नहीं है, तारे पर जीवन संभव नहीं है, लेकिन ग्रह पर है, यानी इस पर जीवन संभव है। दोस्तों उम्मीद करता है वीडियो पसंद, वीडियो पसंद तो वीडियो कर दीजिए लाइक, चैनल पर नए तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। एक बार और मैं आपको ऊपर से नीचे तक आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, राइट।